हम लोग श्रीमद् भागवतम के तीसरे स्कंद के प्रथम अध्याय के उन्नीसवें श्लोक को देख रहे हैं। कल हमने अठारहवें में सुना था कि विदुर जी किन किन स्थानों का भ्रमण किए, तो वो इस प्रकार से था: पुरेषु पुण्योपवनाद्रिकुंजेषु अपंकतो येषु सरित्सरहसु अनंतलिंगै समलंकृतेषु चचार तीर्थायतनेष्वनन्यः। पुरेषु वह विभिन्न पुरियों में गए, अयोध्यापुरी, मथुरापुरी, जगन्नाथपुरी इत्यादि, और वहाँ पे जो स्थित पुण्य है अर्थात पवित्र करने वाले उपवन, अद्रि मतलब पर्वत, कुंजेशु मतलब जहाँ पे कुंज हैं, यहाँ पे झाड़ियाँ बगीचे आदि हैं, अपंक तोयेशु निष्पाप करने वाले जल हैं, जल वाले सरित सरहसु अर्थात सरोवर हैं और नदियाँ हैं, और वहाँ पे अनंत लिंग है समलंकृतेषु, भगवान के विग्रहों के द्वारा वह सम्यक रूप से अलंकृत स्थान थे, ऐसे जगहों पे चचारा वह गए। तीर्थायतनेषु तीर्थ क्षेत्रों में गए, और किस रूप में गए? अनन्य, अकेले गए या एकमात्र कृष्ण का ही दर्शन करते हुए गए। आपको समझना होगा कि ये जो विदुर जी की तीर्थ यात्रा है वह छत्तीस महीनों की नहीं, छत्तीस साल की थी। इसलिए पूछ रहे थे कि कैसे, ये भी पूछा गया कि उनकी जीविका क्या थी, तो उनकी जीविका के बारे में वह पूछे। देखिए, हम लोग की ज़िंदगी कितनी बाकी है? तीस चालीस साल। तो स्वाभाविक सी बात है कि तीस चालीस साल की ज़िंदगी है, मतलब अपनी बात कर रहा हूँ, तो स्वाभाविक सी बात है व्यक्ति सोचेगा कि मैं कैसे जीवन चलाऊंगा। कोई भी व्यक्ति सोचता ही, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो जो व्यक्ति, विचार कीजिएगा, जो व्यक्ति राजमहलों में पला हो वह बिना किसी प्रॉपर आय के स्रोत को के कैसे जीवन चलाया। आपने सुना होगा ना भजन, महलों में पली बन के जोगन चली। That that is very amazing. जो श्लोक को सुनेंगे वह बहुत आश्चर्य इसलिए करेंगे कि अगर हमें भी कह दिया जाए कि रजाई छोड़कर सिंपल कहीं जमीन पे जा करके हम रह जाएं, जमीन पे सो जाएं, एक सिंपल कंबल ओढ़ करके, तो असंभव ही होगा। Srila Prabhupada जी बताते हैं कि गांधी जी के मूवमेंट के समय कोई व्यक्ति बहुत बड़े धनाढ्य व्यक्ति थे और उन्हें अपना स्थान, अपना स्थिति को छोड़ करके सब कुछ त्यागने का प्रयास किया, लेकिन वह रह नहीं पाए। तो हर व्यक्ति का इंग्लिश में कहते हैं कंफर्ट जोन होता है, ये तो कहते हैं ना, आपका आराम <laughs> आराम आराम का एरिया कह लीजिए। हम यहाँ पे इतना तो चाहिए भाई, एसी चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, जबकि हमारे पास राजमहल नहीं है।
जो घर है वो भी किराए का, <laughs> उसको भी त्यागने का समर्थ हम लोग का नहीं है। अपनी बात कर रहे हैं कि तोड़ छोड़ के चले जाए ना, और तुरंत छोड़ के चले गए। दिखाता है कि वो जगह से कितने विरक्त हैं। और अब यहाँ श्लोक में आप देखेंगे कि अद्भुत अवधूत वेश में वह जीवन यापन के किसी पे भी निर्भर नहीं थे। वो देख लिए थे कि निर्भर होने का क्या परिणाम होता है। निर्भर होने का परिणाम ये था कि द्रौपदी का अपमान था, वो कुछ हो रहा था, वो कुछ नहीं कर पाए। उनके सामने ही पांडवों के प्रति अन्याय हो रहा था, वह कुछ नहीं कर पाए, क्योंकि वह निर्भर थे। अब वह किसी पर निर्भर नहीं रहना चाहते। आप समझ रहे हैं, निर्भर रहने का मतलब हुआ भगवान के अलावा और किसी पर निर्भर नहीं रहना चाहते हैं, क्योंकि उसके अनुसार चलना पड़ता है। कभी-कभी अधर्म का भी कार्य करना पड़ता है, नौकरी में व्यक्ति को करना ही पड़ता है। कहते अब नौकरी नहीं करूंगा किसी की। Srila Prabhupada अन्यत्र बताते हैं कि सबसे बड़ी मुक्ति है, सबसे बड़ा आश्रय है भगवान के आश्रय को स्वीकार करना। मैं समझा पा रहा हूं, भगवान के अलावा कोई और आश्रय नहीं है और कोई कुछ नहीं दे रहा है। लेकिन हम जो सोचते हैं कि ना ये व्यक्ति नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, तो हमें कैसे हमारा पालन पोषण होगा। इससे पहले कि हम इसमें प्रवेश करें श्लोक में, एक बात समझ लेना चाहिए बहुत अच्छे से। आज भी मैं परम पूज्य वृंदावन चरण महाराज से मिलने का मौका था, तो हम बात कर रहे थे। मैं कहा महाराज आप पूरे प्रवचन में एक दो बात विशेष करके आप बताते हैं, तो कहते हैं हाँ <laughs> महाराज हम तो समझ गए। तो महाराज कहते हैं हाँ ये बताना ही होता है ऐसे, क्योंकि ज़्यादा बात तो समझ में एक बात जरूर स्ट्राइक कर जाती है व्यक्ति को। तो एक स्ट्राइकिंग बात हम पहले ही बोल देना, जो हमको बहुत अच्छा लगा था महाराज के प्रवचन से, कि देखिए यह तो आप सब लोग स्वीकार करेंगे कि किसी भी व्यक्ति को किसी से भी जन्म मिल सकता था, जहां से भी आप जन्म ले, जो भी माता पिता हमारे रहे उनके अलावा हम किसी से भी जन्म ले सकते थे। और यह तो निश्चित बात है किसी न किसी के द्वारा मार दिए जाएंगे, चाहे मच्छर ही क्यों ना हो, मच्छर ही मार सकता है। जब मच्छर से मरवा सकते हैं, किसी से भी जन्म दिलवा सकते हैं, तो क्या किसी के द्वारा पालन नहीं करवा सकते? तो एकमात्र पालन करने वाले वही हैं। बल्कि जब भी आपको कहीं से भी कोई सहायता प्राप्त हो तो उस व्यक्ति का तो धन्यवाद कीजिए भी, यह भी देखिए कि भगवान ने उस व्यक्ति को प्रेरित किया है आपको कुछ वस्तु देने के लिए। Is that okay? छोटी छोटी चीजों में भगवान का हाथ देखने का प्रयास कीजिए, और इस प्रकार से भगवान में विश्वास हम बढ़ता है हमारा। जो हमारा अधिकार है उसके अनुसार व्यक्ति को करना चाहिए। लेकिन यहाँ क्योंकि महाभागवत है, वो जानते हैं, वो उनकी उनकी खुद ही तो वो नीति दिए हैं। क्या नीति है? कहीं भी जाओगे तो पांच चीज मिलेंगी, दोस्त मिलेंगे, दुश्मन मिलेंगे, तटस्थ मिलेंगे, जिनको तटस्थ मतलब जिसका आपसे कोई मतलब नहीं है, और आश्रय लेने वाले मिलेंगे और आश्रय देने वाले मिलेंगे। ये तो खुद ही नीति बताए है ना। तो वो जानते हैं कि भगवान को कहीं पे भी जाएंगे तो भगवान का आश्रय प्राप्त ही होगा। अब वह दोबारा इस प्रकार के जंजाल में नहीं फंसना चाहते हैं, अब ये बाकी समय वह केवल भगवान के स्मरण में बिताना चाहते हैं, तो कैसे वह अपना जीवन यापन करे, इस श्लोक पे उन्नीसवें में आप देखेंगे। मेरे पीछे बोलिए। गाम पर्यटन मेद्य विविक्त दृष्टि, सॉरी विविक्त वृत्ति ही सदा प्लुतोध शयनो वधूतः।
गां पर्यटन् मेद्य विविक्तवृत्तिः सदा प्लुतोदः शयनो वधूतः।
अलक्षितः स्वैरवधूत वेशो व्रतानि चेरे हरितोषणानि।
अलक्षितः स्वैरवधूतवेषो व्रतानि चेरे हरितोषणानि।
गां पर्यटन मेद्य विविक्त वृत्तिः सदा प्लुतोदः शयनो वधूतः।
गां पर्यटन् मेद्य विविक्तवृत्तिः सदा प्लुतोदः शयनो वधूतः।
अलक्षितः स्वैरवधूत वेशो व्रतानि चेरे हरितोषणानि।
अलक्षितः स्वैरवधूतवेषो व्रतानि चेरे हरितोषणानि।
गां पर्यटन मेध्य विविक्त वृत्तिः सदा प्लुतोदः शयनो वधूतः।
गां पर्यटन् मेद्य विविक्तवृत्तिः सदा प्लुतोदः शयनो वधूतः।
अलक्षितः स्वैरवधूत वेशो व्रतानि चेरे हरितोषणानि।
अलक्षितः स्वैरवधूतवेषो व्रतानि चेरे हरितोषणानि।
हमारी माता जी ने हमको टोका था, गोपी गीत मंदिर में गाए, बोले सब कुछ ठीक है तुमने, तुम छा को शाह क्यों बोले, क्षत्रिय है ना। तो हमें समझ में नहीं आया क्या बोल रही थी हम, मतलब कमेंट, मैंने तो उनका करेक्शन समझ नहीं आया। फिर हमने कहा अलक्षिता नहीं अलक्षिता, समझ आ रहा है, हम भी गलती कर रहे थे उसमें, कह रहे हैं अलक्षिता स्वैर अवधूत वेशु, तो अलक्षिता छ छ छ बोलते ना, क्षत्रिय, क्षत्रिय वाला छ, और हम अलक्षिता बोले थे। यस, तो मैं गलत बोल गया था वहां पे, तो फिर से बोलते हैं। गाम पर्यटन मेद्य विविक्त वृत्ति सदा प्लुतोदः शयनो वधूतः।
गां पर्यटन् मेद्य विविक्तवृत्तिः सदा प्लुतोदः शयनो वधूतः।
अलक्षितः स्वैरवधूत वेशो व्रतानि छे व्रतानि चेरे हरितोषणानि।
अलक्षितः स्वैरवधूतवेषो व्रतानि चेरे हरितोषणानि।
अनुवाद। इस तरह पृथ्वी का भ्रमण करते हुए, इस तरह का मतलब इस तरह भगवान के तीर्थों में भ्रमण करते हुए, ये अर्थ है। इस तरह पृथ्वी का भ्रमण करते हुए उन्होंने भगवान हरि को प्रसन्न करने के लिए कृतकार्य की। कृतकार्य का मतलब जो कार्य किए जाने चाहिए, व्रत जो होते हैं वो किए जाने चाहिए। उनकी वृत्ति शुद्ध एवं स्वतंत्र थी। शुद्ध मतलब उसमें कोई पाप नहीं था। जैसे देखिए, अब कौरवों की वह सेवा कर रहे थे तो वह भी एक वृत्ति थी। क्या वह शुद्ध थी? नहीं थी, क्योंकि कहीं ना कहीं उनकी वह मंत्री के रूप में कार्य करे तो कहीं ना कहीं उनके पाप में उनको भी संलग्न होना पड़ता था, इसीलिए वे अपने को अशुद्ध मान रहे थे कि अब नहीं ऐसी करूंगा, किसी पापी व्यक्ति का मैं सहायता नहीं करने वाला, सेवा नहीं करने वाला। लाइट ऑन कर सकते हैं। एवं स्वतंत्र थी। स्वतंत्र का क्या मतलब होता है? जब आप किसी के ऊपर आश्रित हैं, कि नौकरी कर रहे हैं, तो हम बाध्य हैं पंद्रह बीस हजार लाख रुपए जो कुछ भी है लेने के लिए, हम अब आठ घंटे नौ घंटे के लिए उसके, उसको अपना शरीर बेच देते हैं। कहेगा आठ घंटे यहाँ बैठो तो आठ घंटे करना पड़ता है। <laughs> मुझे याद आ रहा है एक भक्त बता रहे थे कि स्कूल टीचर थे और जब स्कूल में कोई कार्य नहीं होता तो वहाँ का प्रिंसिपल या ओनर कहता जाओ जा करके ये गिन के आओ कि बल्ब कितने हैं। <laughs> ये तो बड़ा अजीब है। वो थोड़ा खूसट था तो वो चाहता नहीं था कि टीचर एक सेकंड के लिए भी मतलब खाली बैठे, तो कुछ नहीं होगा तो कहेगा जाओ आप जा करके बल्ब गिन के आओ। तो फिर बाद में नौकरी छोड़ दिए। लेकिन ये नौकरी करने का एक बहुत बड़ा दोष होता है, तो इसलिए वो किसी की नौकरी नहीं कर रहे थे। वे पवित्र स्थानों में स्नान करके निरंतर शुद्ध होते रहते। यद्यपि वे अवधूत, अवधूत वेश में थे, न तो उनके बाल सवरे हुए थे, न ही लेटने के लिए उनके पास बिस्तर था, मतलब गद्दा भी नहीं था, जमीन पे ही सो जाते थे। इस तरह वे अपने तमाम परिजनों से अलक्षित रहे। अब इसमें कौन सी विशेष बात हुई? ये, ये बात विनोद की भी है, लेकिन ऐसा है कि हो सकता है कि व्यक्ति घर छोड़ के चला आए, लेकिन अब घर में फोन चलता रहता है, हम यहाँ पहुँच गए, हम वहाँ पहुँच गए, हम ये हैं, हम वहाँ, ये होता ही है। इससे कुछ होता नहीं है, लेकिन लोग आसक्ति है तो इसलिए व्यक्ति फोन करता रहता है। यद्यपि वृंदावन धाम में आ जाएगा, मान लो घर छोड़ के भी आ गया, तब भी वह अलक्षित नहीं रहता अपने परिवारजनों से। ये तो बड़ी उच्च कोटि की अवस्था है। गाम का मतलब होता है पृथ्वी पर। गाम पर्यटन, मैं इसलिए अलग श्लोक बोल गया था बीच में क्योंकि यही श्लोक इसी प्रकार का नारद जी के संग में भी आता है। गाम पर्यटन विविक्त दृष्टि, ऐसे करके वहां पर भी श्लोक आया प्रथम स्कंद में। तुम देख रहे हैं वहां भी परि, एक परिव्राजकाचार्य का ये कर्तव्य है कि वह पृथ्वी पर भ्रमण करे, भगवान की सृष्टि को देखे और भगवान की सराहना करे, भोग दृष्टि से सृष्टि को नहीं देखे। गाम पर्यटन पृथ्वी पर परिभ्रमण करते हुए मेध्य विविक्त दृष्टि, शुद्ध तथा विविक्त वृत्ति, दृष्टि बार बार बोलना, विविक्त वृत्ति, जीने के लिए स्वतंत्र पेशा धारण किए हुए थे। विविक्त मतलब अलग, तो अलग मतलब सबसे अलग, अर्थात सबसे स्वतंत्र। वो भिक्षाटन करके रहते थे बस, और वह भी भिक्षा के लिए नहीं कि बस दस बीस किलो अनाज, जितना आवश्यक था जीवन एक दिन निर्वाह करने के लिए उतना ग्रहण कर लेते थे बस। ऐसे ही अगर आपको याद हो, सुखदेव गोस्वामी भी रहते थे, किसी गृहस्थ के यहाँ जाते जिसके यहाँ गाय होती थी, और उतने समय तक रहते थे जब तक कि गाय दोही जाती है। याद आ रहा है आप लोगों से बातें?
सदा आप्लुतः, सदैव तीर्थ जल से जल से स्नान किए हुए थे विदुर। आप्लुत समझ रहा होंगे, आप्लुत अर्थ होता है जैसे कहीं किसी चीज पे पानी पूरा आप्लुत हो गया, बाढ़ आ जाती है ना, भीग जाए कोई स्थान, उसे आप्लुत कहते हैं, आप्लावित भी कहते हैं। यस, तो सदा आप्लुतः मतलब स्नान करते। इसका आचार्यों ने बड़ा सुंदर अर्थ दिया है कि स्नान करते, फिर उनको लगता कि कहीं मैं किसी अशुद्ध वस्तु को छू लिया हूं तो फिर स्नान करते। और अब हजार तरह के कपड़ा लेकर के तो घूम नहीं रहे थे। आगे आप देखेंगे कि वो वलकल धारण किए हुए थे, वलकल मतलब कपड़े, पेड़ की छाल, तो उसी को पहन, उसी में स्नान कर लेते, उसी को बाहर आ जाते, तो कपड़ा भी गीला ही रहता। मतलब शरीर को एकदम, शरीर के प्रति पूरी तरह से क्या नेग्लेक्ट को क्या कहेंगे हिंदी में, अनमनस्क होकर, यस, अनमनस्क होकर चल रहे थे। हम लोगों के लिए ये बात करणीय नहीं है, लेकिन वैसी अवस्था में थे सदा प्लुतः। आप अपनी बात करें तो हम लोग को तो हम गंदी अवस्था में रहेंगे तो चलता है, कितना बार स्नान करेंगे। कौन ऐसे व्यक्ति जहां पे ठंड में तीन बार स्नान करता है? तीन बार, दो बार कर रहे होंगे भक्त, जहां तक मैं समझता हूं। Would you like to raise hands if you are taking bath twice in winters? Okay, दो बार स्नान, हम्म, ये आपने पहले क्यों नहीं बताया? हम्म, ओके, कुछ लोग कर रहे हैं, दिस इज गुड। काफी लोग ड्रॉप कर रहे हैं इसमें, हाँ कुछ लोग कर रहे हैं, गुड गुड गुड। तो ब्राह्मणों को, भक्तों को दो बार तो कम से कम करना चाहिए, तीन बार तो चलिए। जब ब्रह्मचारी आश्रम में हम थे तो बड़े खुश थे कि ब्रह्मचारी को एक बार करने के लिए कहा है, गृहस्थों को दो बार, सन्यासी को तीन बार, ऐसे कुछ था वानप्रस्थों को। है तो अच्छा आश्रम है एक बार <laughs> लेकिन फिर भी दो बार स्नान कीजिए, देखिएगा मन बहुत प्रसन्न रहता है, बहुत स्वस्थ भी व्यक्ति रहता है और बहुत मन में प्रसन्नता रहती है। गंदा नहीं रहना चाहिए। शाम को कम से कम एक बार स्नान करना चाहिए। गर्म पानी से कर लो भाई, ठंडे पानी से नहीं करने के लिए कह रहे। लेकिन हाँ, एक इंटरेस्टिंग बात है, सदाप्लुतः का एक अर्थ आप समझ गए, समझ रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूं। ऐसा नहीं था कि केवल गर्मी में स्नान कर रहे थे, छत्तीस साल में केवल गर्मी ही आती है <laughs> ऐसा नहीं है, जाड़े में भी भीगे रहते थे, तो कहेंगे जुकाम नहीं होता था। <laughs> अब जो भी हो, लेकिन वह स्नान किए रहते थे। पवित्र रखने की अपनी भावना उनकी रहती है। बाह्य पवित्रता से आंतरिक पवित्रता भी आती है। अध शयनः, अधा मतलब नीचे और शयन मतलब सोते थे, तो भूमि पर शयन करते थे, मतलब गद्दा नहीं बिछाते थे। अब आप लोग समझ रहे होंगे कि कठिन क्यों है, जो एकदम मखमली गद्दों में रहा हो, भाई वो थे भले शूद्र परिवार के जन्म थे, माँ उनकी शूद्र थी, लेकिन वो राजसी ठाट बाट में रहे। तो आप देख रहे हैं कि भक्त तो कितने विरक्त हैं। आप लोग बात समझने का प्रयास करें, एक ही दिन में ऐसा करना शुरू किए। ऐसा ही हम लोग युधिष्ठिर महाराज के केस में भी सुन चुके हैं। जैसे ही सुने कि भगवान कृष्ण चले गए अपने लोक में, तुरंत इसी प्रकार की अवधूत वेश धारण करके वो चले गए। This is amazing, this is not easy. <laughs> जो लोग अब बंगलों में रहने के आदि हैं वह छोटे मकान में भी नहीं रह सकेंगे, जमीन पे सोने की तो बात छोड़ दीजिए। और जो लोग भी मकान में हम लोग रह रहे हैं, क्या कभी हम लोग सोए हैं जमीन पे, जरा बताइए। मतलब जमीन पे सोने का मतलब ये नहीं कह रहा हूं कि गद्दा बिछा कर, वो तो चलता है, लेकिन बिना गद्दे के। और यहाँ तो नहीं समझ में आ रहा है कि कुछ वो रजाई भी ओढ़े। आप ऐसा करना मत, फिर बीमार पड़ जाओ क्योंकि फिर हमसे जप नहीं हो रहा है। हम लोग भी नहीं, हम लोग के लिए ऐसा करने के लिए संभव नहीं है, लेकिन हमको ये अप्रिशिएट करना चाहिए कि विदुर जी कितने विरक्त हैं, ये इतने महान भक्त हैं, इसीलिए तो इनके संवाद के बारे में पूछा जा रहा है। अवधूत वेश, एक छूट, एक शब्द इसमें छूट गया है और छूट नहीं गया है, मेरे से भी गलती हुई और जिसने अन्वय किया था वो भी गलती हुई। वो सोच रहे थे कि अवधूत शब्द एक बार है और अन्वय में हमने दो बार कर दिया है। मैं भी ऐसा सोच रहा था, लेकिन एक्चुअली यहाँ शब्द दो बार आया है। अधा शयनो अवधूत, तो अवधूत को यहाँ पे जोड़ लीजिएगा, यहाँ पे शब्द था ना अधा शयन अवधूत, वह अवधूत के रूप में थे, अर्थात अपने देह का मार्जन नहीं कर रहे थे। अवधूत का मतलब समझ रहे हैं, जैसे आपने देखा होगा कि बाल ऐसे जटा जैसे हो जाते हैं। अब स्वाभाविक सी बात है कि जब जब सो ही रहे हैं, इस प्रकार से विविक्त जीवन जी रहे हैं, भिक्षा मांग के जी रहे हैं, तो अब उनके पास नाई के पैसे तो होंगे नहीं। तो आप समझ गए कि जटा जटा जूट उनका बाल रहा हो गया, दाढ़ी बहुत बढ़ गई होगी, ये सब विचार कीजिए ना। और कपड़ा तो खैर कोई खास इनके पास विशेष अच्छा है नहीं, तो यहाँ पे आप शब्द जोड़ लेना अध शयन अवधूतः, वह भूमि पर शयन करते थे और अपने शरीर का मार्जन संस्कार नहीं करते, संस्कार मतलब परिशोधन नहीं करते थे। ध्यान देना, नहाए रहते थे लेकिन परिशोधन नहीं करते थे। कितनी इंटरेस्टिंग बातें हैं ना, एक एक शब्द कितना अद्भुत है। नहा रहे हैं निरंतर, लेकिन वही मैला को चरा कपड़ा अपना पहन लिए और एकदम अवधूत की तरह, जो शरीर को ध्यान ही नहीं दे रहा। ये नहीं है कि लेके साबुन खूब चमका रहा है, ऐसे नहीं। जो भी जिस तरह से कुछ मट्टी वट्टी लगा करके अपना नहा लेते हो, जिससे गंगा जी में आप देखेंगे बहुत बार लोग बालू रगड़ लेते हैं, बस उसे स्नान कर लेते हैं। ऐसा देखा है आपने? अब शायद करा भी होगा। तो इस प्रकार से वे रह, रह रहे थे। तो ये इंटरेस्टिंग है। यहाँ अगर कंट्रास्ट करें तो भले ही लोग खूब चमचम करें, लेकिन हो सकता है कि तीन दिन से ना नहाए हो। आप लोग तो नहाते हैं रोज, लेकिन ऐसे जगत में देखे जाते हैं कि देखने में बहुत सेंट पेंट लगा के आए हैं, लेकिन हो सकता है कि वो जल से स्नान ना किए हों। लेकिन ये जल से स्नान कर रहे हैं लेकिन शरीर का ध्यान नहीं रख रहे, तो उसका मतलब क्या है? पवित्रता का ध्यान तो है कि मैं शुद्ध रहूं, अपवित्र अवस्था में ना रहूं, लेकिन शरीर को चमका नहीं रहे।
तो अवधूत शब्द यहाँ पे आप जोड़ लीजिएगा, इसमें गलत नहीं है, हमसे गलती हुई है। उसके बाद कह रहे हैं अवधूत वेशः, स्वयं अवधूत, उसके बाद कह रहे हैं अवधूत वेश, बाल नाखून इत्यादि बिना सवारे या कटे साधु की तरह वेश धारण किए हुए थे। इसमें आगे अर्थ क्या है, वलकल आदि धारण किए हुए थे। वलकल का मतलब होता है पेड़ की छाल। एक तो अवधूत थे अर्थात शरीर का मार्जन नहीं कर रहे थे, और अवधूत वेश भी लिए हुए थे। भाई कोई पैंट शर्ट में भी घूम रहा है तो उसको अवधूत वेश नहीं कहा जाएगा। भाई आप देखेंगे कोई पगले घूमते हैं, वो पैंट शर्ट में घूम रहे होते हैं, उनको अवधूत वेश नहीं कहा जाएगा। अवधूत वेश मतलब एक साधु का वेश। कुछ अंतर समझ रहे हैं बात? ऐसा नहीं है कि वह अब राजमहल की ड्रेस लेके घूम गए और वो गंदी हो गई, ऐसा आपको नहीं सोचना चाहिए। कुछ बातें समझ में आ रही हैं, एक एक शब्द का बहुत महत्व है। अवधूत थे, शरीर का ध्यान नहीं रख रहे थे, और वेश भी अवधूत का ही था। जैसे बाबा जी टाइप, बाबा जी टाइप कपड़ा पहने हुए थे। कप, जो कपड़ा था, वैसे यहाँ पे आप कहेंगे कि धोती कुर्ता है, पजामा कुर्ता है, पैंट शर्ट है, तो यह सब भी कालांतर में गंदे हो जाएंगे समय बीतने पर, लेकिन यह अवधूत वेश नहीं कहे जाएंगे। अवधूत वेश का मतलब है वलकल आदि धारण करना और बाकी बाल नहीं काटना इत्यादि इत्यादि सब बातें। इससे क्या हुआ तो कह रहे हैं अतएव जोड़ लीजिए स्वयं अलक्षित है। स्वयं मतलब अपनों के द्वारा, अपने रिश्तेदारों के द्वारा अपरिज्ञात थे, कोई नहीं समझ पा रहा था कि ये विदुर जी है। अब कहेंगे ऐसा कैसे हो सकता है? देखिए ऐसा हो सकता है। मुझे याद है आईआईटी में हमने एक ड्रामा डायरेक्ट किया था, शिशुपाल का वध, जन्माष्टमी पे। तो मेरा मित्र था, है कह सकते हैं, देवेंद्र उपाध्याय। <laughs> तो उन्होंने, वो बने थे भीष्म, और दाढ़ी वाड़ी लगा करके इतना अच्छा मेकअप किया था उसको कि मैं खुद ही नहीं पहचाना, पहन, पहचान पाया कि है कौन, जबकि मैं खुद ही ड्रामा, ड्रामा को डायरेक्ट किया था। ऑल तो ड्रामा बहुत अच्छा नहीं हुआ था, साउंड को बहुत गड़बड़ हुआ था, लेकिन मैं उसकी जो मेकअप था वो बहुत ज़बरदस्त था। कभी कभी लोगों का इतना मतलब कपड़ा और हाफ मतलब डील डॉल चेंज हो जाता है कि व्यक्ति पहचान में नहीं आता। कभी हुआ आप लोगों के संग ऐसा? किसी व्यक्ति को बहुत दिन के बाद मिले, उस कई सालों के बाद मिलेंगे तो ऐसा चेंज हो जाता है कि आपको पहचान में नहीं आएगा। <laughs> मैं, मुझे याद आ रहा हमारी नानी जी का शरीर छोटा था, तुम्हारे मौसी का लड़का आया था, उसको देख के मतलब छोटा सा, तो अब वो हो गया छः फुट का, कपड़ा वपड़ा क्या कैपरी होती क्या होता है पहन करके आया, तो मैंने कहा ये ड्राइवर कौन आया? <laughs> ये ड्राइवर भी आया साथ में, अरे तुम वही, ओहो बचपन में तो ऐसा लगा वो, और लड़के आजकल बड़े होकर के अंट कपड़े पहनते हैं, अंट मतलब तो एकदम कपड़ों का बड़ा प्रभाव होता है, है ना।
तो वो कपड़े ऐसे पहन के आया, हमको लगा ये क्या है, हमने कहा ड्राइवर होगा कुछ होगा। <laughs> नहीं ये तो भाई देखिए आप समझ नहीं रहे हैं, जिस प्रकार से व्यक्ति जीवन जीता है, जो खाता पीता है, उसका प्रभाव आपके चित्त पे, आपके चेहरे पे, आपके पूरे दिल डॉल पे होता है। तो यहाँ बिल्कुल ऐसा ही लग रहा है जैसे मानो एक साधु ही बन गए हो। Is it okay? बन क्या गए, वो साधु की तरह ही जी रहे थे। छत्तीस साल ऐसा जिएंगे तो कैसे लोगों के द्वारा पहचाने जाएंगे? और वो चाहते ही नहीं थे कि वो किसी के द्वारा पहचाने जाएं। कोई बुला नहीं जाता, क्योंकि सब लोग बहुत प्रेम करते थे। आप प्रथम स्कंद में सुन चुके हैं कि कैसे जब युधिष्ठिर महाराज के पास आए थे तो उन्हें कितने हृदय से उनका स्वागत किया था। जो व्यक्ति भगवान का प्रेमी है उससे हर जीवात्मा प्रेम करता है। अगर आपको याद हो तो इसी प्रकार से शुकदेव गोस्वामी भी थे। उनके बारे में बताया गया था कि उनको तो जंगल में रहने वाले जो यति थे वह भी पहचान नहीं पाते थे। जड़वत, मूकवत, ना मूक मतलब ना बोलने वाले, गूंगे की तरह और पागल वाले, पागल जैसे व्यक्ति की तरह घूम रहे थे। और वह भी भगवान की कृपा से परीक्षित महाराज के पास आ गए उनको कथा सुनाने के लिए। मैं समझा पा रहा हूँ कि ये इस प्रकार की जो लोग साधु लोग होते हैं वो जानबूझकर अपने आप को छुपा कर रखते हैं। एक और मैं बताता हूँ सच्ची घटना। भक्ति सिद्धांत प्रभु Srila Prabhupada जी के शिष्य वो प्रवचन कर रहे थे मंदिर में, वो समझा रहे थे। वो कह रहे थे कि एक बार वो यहाँ पर परिक्रमा करते हुए जा रहे थे और ऐसे ही कोई बाबा जी उनको दिखे एकदम अवधूत वेश में, और कुछ तो उनसे उनका संवाद हुआ। उन्होंने कहा कि हमारे गुरु महाराज हैं ओम विष्णुपाद श्री श्रीमद् भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर जी महाराज। तो जानबूझ करके ऐसे साधु लोग अपने को ऐसे अवस्था में रखते हैं कि लोग उनको परेशान नहीं करें, अपने तेज को छुपा के रखते हैं। तो इसी प्रकार से थे। स्वयं अलक्षिता, वह अब और किसी आसक्ति में, बंधन में नहीं पड़ना चाहते थे। और कर क्या रहे थे, ये सब क्यों जरूरी था? तो कह रहे हैं हरितोषणानि व्रतानि चेरे, भगवान हरि को प्रसन्न करने वाले व्रत संपन्न किए। एक व्रत का उदाहरण आचार्य ने दिया है, क्या है? दया सर्वभूतेषु संतुष्ट येन केन वा सर्वेंद्रिय प्रशांताय, सभी इंद्रियों को शमित करे, इंद्रियों को संयमित करे, सभी जीवों पे दया करे, जैसे भगवान रख रहे हैं वैसे संतुष्ट रहे, तो तुष्यति आशु जनार्दन। इस प्रकार से भगवान जनार्दन संतुष्ट हो जाते हैं। तो व्रत लेने का मतलब है कि मैं वही कार्य करूंगा जिससे भगवान संतुष्ट हों। याद हुए तीन पॉइंट? नारद जी बोलते हैं अपनी इंद्रियों को संयमित करे, भगवान जैसे रखें उसमें संतुष्ट रहे और सभी जीवों पे दया करे। तो इस प्रकार से अगर व्यक्ति करता है तो वह भगवान को बहुत जल्दी संतुष्ट कर देता है। तो इस तरह के व्रत और भगवान का नाम उच्चारण, भगवान का श्रवण कीर्तन, यह सब वह कर रहे थे, ऐसा करते हुए घूम रहे थे।
सो अब हम लोग शिदरी देखते हैं। तीर्थों में संचरण करते हुए, सम्यक रूप से चलते हुए विदुर जी ने व्रतों का पालन किया। तो यानी अगर पूछा जाए कि तीर्थ भ्रमण करते समय क्या किया, तो भाई भगवान हरि को प्रसन्न करने वाले व्रतों का पालन किया। उनकी वृत्ति मेध्या अर्थात पवित्र थी। पवित्र का मतलब पाप से रहित थी, तथा विविक्त अर्थात दूसरों की वृत्ति संकीर्ण नहीं थी। संकीर्ण का मतलब होता है नैरो। तो आप समझ रहे हैं इसका अर्थ? तुमको यहाँ ये छह घंटा काम करना पड़ेगा, हो गए ना संकीर्णता। अरे आज आप कथा में नहीं, अरे वो बॉस आज हमको छोड़ा नहीं, तो वृत्ति संकीर्ण हो गई कि नहीं हो गई? इतने समय तक से इतने समय तक तुमको यहाँ बैठना ही होगा, ये हो गई संकीर्णता, है ना? फिक्स्ड, लिमिटेड ना, ऐसी कोई वृत्ति उनकी संकीर्ण नहीं थी, किसी भी बंधन में वह नहीं थे, ये बात है। क्योंकि भगवान का व्रत लेना था, व्रत का पालन करना, बस उसी में वह सदा अभिनिविष्ट रहते थे, ये कह रहे हैं। सदा प्लुतः अर्थात वे प्रत्येक तीर्थों में जाकर स्नान करते, ये भी बड़ा रुचिकर है। भक्त लोग जब चलते हैं, परिक्रमा कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, तो होगा कि अच्छा इस, इस सरोवर में स्नान कर लिया तो अब अगले सरोवर में भी स्नान करें। आप समझ गए ना? वृंदावन में आकर कोई परिक्रमा करता है तो मान लो प्रेम सरोवर में स्नान करें, अच्छा मानसी गंगा में भी करें, अरे वहां कर तो लिया, करते हैं कि नहीं करते हैं? एक जगह तो अपना स्नान कर लिया तो दूसरी जगह माला को स्नान करा लिया, सिर्फ कि तुलसी माला पवित्र हो जाती है। पता नहीं क्या लॉजिक है, लेकिन हम भी किए हैं, करवाए हैं, या थोड़ा आचमन कर लिया। लेकिन सदा प्लुतः मतलब जिस भी तीर्थ में गए उस भी तीर्थ में वह स्नान किए। और ध्यान दीजिए कि बहुत जगह ऐसे तीर्थ होते हैं जहाँ बहुत सारे सरोवर होते हैं। वृंदावन में, मथुरा में तो, मतलब मथुरा क्षेत्र में तो बहुत सारे हैं, उस समय कितने होंगे जरा बताइए। इस समय तो कुछ मान लो लुप्त भी हो गए, उस समय तो बहुत सारे होंगे। भाई आज से पाँच हजार साल पुरानी बात है, तो उस समय तो ब्रज एकदम अपने सच्चे स्वरूप, सच्चा मतलब इन द सेंस प्रकट स्वरूप में रहा ना, तो कितनी सारी चीजें होंगी वहां पे। यमुना में भी बहुत सारे घाट हैं, तो इस घाट में स्नान किए, फिर दूसरे घाट में भी स्नान किए, फिर तीसरे घाट में भी स्नान किए। इस बात है। एक बड़ी रुचिकर बात एक भक्त ने बताई कि जो व्यक्ति वाकई दिव्य है वह अपने को दिव्य नहीं मानता, वह तो यही मानता है कि मैं अपवित्र हूं, मुझे बहुत शुद्धिकरण की जरूरत है। अब यहाँ पे देख रहे हैं, और अधः अर्थात पृथ्वी पर सोते थे, गद्दा नहीं लगाते थे, और अवधूत अर्थात असंक असंस्कृत देह अर्थात अपने शरीर को सजाते नहीं थे, बिल्कुल नहीं सजाते थे। इसको समझने का प्रयास कीजिए। आप में से कुछ लोगों के पास मोटरसाइकिल होगी या स्कूटर तो होगा ही, आप उसको रोज पहुंचते हैं।
आप पूछते हैं, मैं नहीं पूछता। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सही है या गलत है, या ये कहना चाहिए मुझे ज़्यादा ध्यान नहीं आता, पूछना इसको। अब मेरी तो ई बाइक है तो उसमें पेट्रोल तो वैसे भी नहीं भराना होता है, खाली चार्ज करना होता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सही है या गलत है, but I am just saying कि याद नहीं रहता है अन्य लोगों को। अच्छा चल, किस, किसके पास तुंग विद्या, you have cycle, okay, पूछा था, रोज पूछते आप उसको? नहीं। तो अब, अब मैं एक उदाहरण दे रहा हूं कि जिस प्रकार से हम लोग की साइकिल स्कूटर रहता है और बहुत बार याद ही नहीं रहता है कि कितने दिनों से उसको पोंछा नहीं है। चल रहा है ना स्कूटर, चाबी लगाई, चल रही ना, हाँ चल रही, ठीक है। क्यों महावीर प्रभु कब से पोंछे हैं, कब रोज पोंछते हैं? नहीं। तो अब आप समझ गए मैं क्या कह रहा हूं। एक दिन ऐसी स्थिति आ जाएगी कि व्यक्ति को याद ही नहीं रहेगा, कब खाया था खाना, कब खाया था, तीन दिन तो हो गया लगता है। ये भगवान के प्रेम के कारण ऐसा होता है, व्यक्ति भूल जाता है। मैं एक उदाहरण दे रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि गाड़ी को साफ करना खराब बात है, अच्छी बात है, आप साफ कर रहे हैं, लेकिन हम बोल रहे हैं कि याद नहीं रहता है, याद नहीं रहता है, ये क्या कर सकते हैं। तो अवधूत मतलब असंस्कृत देह, असंस्कृत मतलब अपरिमार्जित देह, मतलब बहुत ध्यान नहीं रखते, बस स्नान कर लेते, स्नान कर बाहर आ गए। बात तो यही है कि जितना हमारा संबंध हमारे स्कूटर से है, उस उतना ही संबंध हमारा देह से है। तब बता सकते हैं कि हमारा स्कूटर से क्या संबंध है? माइक में बताइए कुछ, कुछ हिसाब किताब।
स्कूटर से हमारा
समझ में आ गया ना? बहुत अच्छी तरह से आपने उत्तर दिया है, कोई संबंध नहीं है। यस, एक भक्त बोले कैरियर, यंत्र रूढ़ानी माया, एग्जैक्टली यही शब्द है bhagwad gita का। एक यंत्र है, इसमें आप बैठते हैं, बैठे हुए हैं, एग्जैक्ट यही शब्द है, कैरियर, यंत्र रूढ़ानी माया। उस यंत्र पर बैठ के इधर से उधर जाते हैं, उधर से उधर जाते हैं, और क्या प्रयोजन है? यही है, इतना ही संबंध हमारा देह से। लेकिन देखिए कितना ज्यादा व्यक्ति, हम सभी लोग आ सकते हैं इस देह में। ये एटलीस्ट स्वीकार करना चाहिए, धीरे धीरे भक्ति के द्वारा हमसे अनासक्त होते हैं। तो एक तो हो गया अवधूत चर्या, और उसके बाद कहना अवधूत वेश, मैंने इसकी व्याख्या ऑलरेडी कर दी। अवधूत वेश अर्थात बलकल आदि धारण किए हुए अवधूत वेश में रहते थे, यानी कि पेड़ की छाल, बलकल मतलब पेड़ की छाल। आप लोग कभी सोचे ऐसा? आ, we like to wear parchment, English में कहेंगे, पेड़ की छाल की हम सलवार कुर्ता या और कुछ पहनना चाहिए, कभी संकल्प भी नहीं आया है ना कभी। Don't try it at home, नहीं ऐसा करना फिर तो पक्का ही घर से बाहर निकाल देंगे। <laughs> नहीं, लेकिन एक बात यहाँ पे कही जा रही है कि कितना अद्भुत विरक्ति, जो व्यक्ति अब कित-, कैसे सुंदर सुंदर रेशमी वस्त्र पहना होगा, उसको ऐसा कपड़ा पहनने में कितना कठिनाई होगी। मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि अगर हम लोग जो धोती कुर्ता पहनते हैं वो थोड़ा रफ होता है, तो वो भी नहीं पहनना चाहते उसको।
कभी कभी जूट का कोई कपड़ा हम लोग को एक बार दे दिया गया था पहले आश्रम में, तो हम लोग उसको पहन के ये क्या बहुत रफ है, तो ये बताइए कि ये बलकल कितना रफ होता होगा। पेड़ की छाल तो बिल्कुल भी कठोर होती होगी, तो जो व्यक्ति रेशमी वस्त्र पहना है वो उसके लिए तुरंत ही वलकल वेश धारण करना कितना कठिन होगा, लेकिन उनके लिए कुछ भी कठिन नहीं था। तो उनका अद्भुत प्रताप था। इसलिए स्वैर अलक्षितः, उनको कोई भी आत्मीय व्यक्ति पहचान नहीं पाता था, समझ में नहीं आता था। नेक्स्ट, सारार्थ दर्शनी। गाम अर्थात पृथ्वी पर यात्रा करते हुए उन्होंने मेध्य अर्थात पवित्र एवं विविक्त अर्थात अमिश्रित साधन द्वारा अर्थात भिक्षाटन द्वारा अपनी जीविका चलाई। उन्होंने सदाप्लुतः अर्थात प्रत्येक तीर्थ स्थान में स्नान किया और इस प्रकार स्वयं को शुद्ध किया, तथा स्नान उपरांत यदि उन्होंने किसी अशुद्ध वस्तु को स्पर्श किया तो वह पुनः स्नान करते, इसीलिए कहा गया है सदाप्लुतः, बार बार स्नान करते रहते थे, इसलिए उनके जल से उनके बाल आदि भीगे रहते थे। ये देखा है आपने, अनुभव किया होगा। स्पेशली स्त्रियों को अनुभव है कि अगर वो उनके बाल लंबे होते हैं तो वो बाल भिगो देती हैं तो काफ़ी देर तक वह गीले रहते हैं। तो आप पहले ही सुन चुके हैं अवधूत वेश, वो बाल कटवाए नहीं तो कोई साधु के बाल भी तो उसी स्त्री की तरह लंबे लंबे हो जाएंगे, तो वो अब कहीं पानी में डूबेंगे तो ये तो नहीं कि वो ब्लोअर लगा रहे कुछ कर रहे हो, नहीं, वो ऐसे निकल के तो मैं फिर स्नान कर लिया, तो बाल भी सदा गीले रहते थे। सदा प्लुतः, समझ रहे हैं ना, सर पे हमेशा बाल में पानी, बालों में पानी विद्यमान रहेगा, ये अर्थ है। भगवत संबंधी मंत्रों के स्मरण हेतु जिनके लिए शुद्ध देह की आवश्यकता होती है, उन्होंने स्वयं को शुद्ध सद, स्वयं को सदैव शुद्ध रखा, ये अर्थ है। और क्लियर कर रहा है, ऐसा क्यों कर रहा है? देखिए, जैसे अब हम लोग गायत्री आदि करते हैं तो उसमें ध्यान देना होता है कि स्नान करके गायत्री करें, तो वह इस बात का ध्यान रख रहे थे कि भगवान के मंत्रों का उच्चारण करने के लिए मैं पवित्र अवस्था में रहूं, ये बात है। ऑल्दो Hare Krishna मंत्र के लिए ऐसा कोई नियम नहीं है, लेकिन भगवान विष्णु के अन्य मंत्रों में ऐसा नियम हो जाता है। जैसे गायत्री के लिए नियम है, आप गंदी अवस्था में नहीं कर सकते। ऐसा नहीं कि हम सुबह उठे और नहाए नहीं, कुछ नहीं किया और गायत्री करना शुरू कर दी। बीमार है एक अलग बात है, उसमें भी आचमन कर करना होता है, झूठे मुंह नहीं कर सकते। तो इस प्रकार से व्यक्ति को अपने को पवित्र अवस्था में रखना होता है। किंतु उन्होंने अवधूत अर्थात अपने शरीर का कोई विशेष संस्कार नहीं किया। उन्होंने विशेष संस्कार का मतलब समझते हैं कि भाई शेव कराना, बाल वाल कटाना, ये सब नहीं किए। उन्होंने अवधूत वेश अर्थात वलकल आदि के वस्त्र पहने थे, अतः स्वैर लक्षित अर्थात अपने संबंधियों द्वारा उन्हें लक्षित नहीं किया जा सका। तात्पर्य, तीर्थयात्री का सर्वप्रमुख कर्तव्य कृतकार्य भगवान हरि को प्रसन्न करना है।
तीर्थ यात्रा करते समय उसे समाज की प्रसन्नता की चिंता नहीं करनी चाहिए। उसे सामाजिक औपचारिकताओं की या वृत्ति या वेश पर निर्भर रहने की आवश्यकता नहीं रहती। उसे सदा भगवान को प्रसन्न करने वाले कार्य में लीन रहना चाहिए। इस तरह विचार तथा कर्म से शुद्ध हुआ तीर्थयात्री तीर्थ यात्रा की विधि से परमेश्वर का साक्षात्कार कर सकता है। बस मैं इतनी बात कहना चाहूँगा कि तीर्थ यात्रा तो है ही, लेकिन क्या एक मनुष्य जीवन यात्रा के समान नहीं है? काश इस जीवन को हम एक यात्रा की तरह देख सकें। बहुत बड़ी बात हो जाएगी अगर इस तरह से देख सकेंगे। आप यात्रा में बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, लेकिन आसक्त किसी में नहीं होते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि ये दृश्य चेंज हो जाएगा। कुछ समय के लिए चलिए, लेकर चलते हैं अपने आप को किसी ट्रेन में। यहाँ से चलिए मंगला लक्षद्वीप पकड़ लीजिए और मेरे ख्याल से मथुरा होते हुए जाती है और जाएगी साउथ इंडिया तक। तो कितने सारे दृश्य आएंगे ना, कहीं हरा, कहीं कहीं सूखा और कहीं झरने आते हैं। मैं जा चुका हूँ इसलिए बोल रहा हूँ। उन सारे दृश्यों को देखते हुए भी अपनी पहचान व्यक्ति किसी भी वस्तु से नहीं करता है। क्या होता है, ठीक है, अपनी पहचान उस किसी भी दृश्य से नहीं करता। Do you agree? अब इसी को क्या अपने जीवन में घटित होता हुआ देख सकते हैं? हर दिन एक यात्रा की तरह है और दृश्य चेंज होते रहते। ऑल्दो लगे कि हम उसी घर में हैं, लेकिन आप सुना होगा हर दिन होता ना एक समाना। क्या हर दिन एक ही प्रकार से बीत रहा है? यस नो उत्तर है नो। कुछ लोग काल के प्रभाव से आपके पास आते हैं, फिर चले जाते हैं। बहुत कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा है? और जिन घटनाओं को आप बहुत महत्वपूर्ण मान रहे थे चार पांच साल पहले, उनकी स्मृति भी आज नहीं है। यस, यही बुर्जन प्रभु समझाते हैं कि देखिए, जिन विषयों को, विषयों से मतलब जिन सब्जेक्ट्स को आप बहुत महत्व दे रहे हैं इस समय, उनको दो तीन साल के बाद आप भूल ही जाएंगे। जब मैं इस बात का ध्यान रखें कि सबसे महत्वपूर्ण है कि हम भगवान का नाम को अच्छे से बोलें और सुन सकें, सुन सकें। जिन जिन विषयों पे आपका मन आज जा रहा है, उनको महीने बाद, तीन महीने बाद आप बिल्कुल भूल ही जाएंगे। यस और नो, अग्रीड? आप कहेंगे इसका तीर्थ यात्रा से क्या संबंध है? हम आपको बता रहे हैं, एक श्लोक भागवत का आता है 3.33.7, अहो बत स्वपचतो गरियान यज्जिह्व अग्रे वर्तते नाम तुभ्यम ते पुस्तपः जुहुनुशस्नुरार्या ब्रह्मानुचुर नाम गृणन्ति ये ते। ओह, कितना आश्चर्य की बात है कि व्यक्ति चंडाल के घर में भी पैदा हो, लेकिन वो एक ब्राह्मण से भी श्रेष्ठ हो जाता है अगर उसकी जीभ के अग्रभाग पर आपका नाम आता है। क्यों? तो क्योंकि वो सारे तीर्थों का भ्रमण कर चुका है, सारी पवित्र नदियों में स्नान कर चुका है और सारे वेदों को खूब अच्छे से पढ़ चुका है कई बार, और आर्यों के लिए जो भी आवश्यक वो कर चुका है। कहने का आशा समझ गए कि नाम उच्चारण सबसे बड़ी तीर्थ यात्रा है। Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो औपचारिकता की क्या जरूरत है? हम तो अब बिल्कुल आक्षेप कर रहे हैं, मिसाइल मार रहे हैं कि कोई माताजी लिपस्टिक ला के जप कर रही है तो उसके द्वारा खराब है। अरे बाप रे, इतना खराब बोलेंगे, हम बोलेंगे खराब है। तीर्थ यात्रा में जा रही हो लिपस्टिक लगा करके, मुझे पता कि वहाँ पे जो भक्त हैं वो नहीं लगाते हैं, लेकिन अगर कोई भी सुने तो हम चाहते हैं कि बुरा लगे, क्योंकि उसे पता नहीं करने क्या आई। अरे अच्छा, एक बार में दो लिपस्टिक लगाते हैं कि एक लगाते हैं? ये कैसा, ये कौन सा आइडिया है? एक बार में एक ही लिपस्टिक लगती है कि अलग अलग लिपस्टिक लगाते हैं? एक ही लगाते हैं ना। तो जब लिप्स पे, लिप्स के ऊपर Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, ये स्टिक लगवा रहे हैं, रगड़ रगड़ के लगा रहे हैं, तो फिर दूसरी गंदी वाली लिपस्टिक क्यों लगाई जाए बताइए? साधु वेश में होना चाहिए, अवधूत वेश में तो नहीं रहना चाहिए, लेकिन कम से कम साधु वेश में तो होना चाहिए। आप लोगों ने देखा ही ना कि तिलक लगाते ही व्यक्ति का चेहरा कैसे चेंज हो जाता है। अच्छा मेकअप करें, भक्ति के लिए सूचित करें कि हम भगवान के सेवक हैं और भगवान की भक्ति करिए। दुनिया को प्रसन्न करने से क्या मतलब हुआ? मैं, मेरे प्रवचन कोई अभक्त तो सुनने वाला है नहीं, जो भक्त है उन्हीं की शिक्षा के लिए बोल रहा हूं कि इस प्रकार का अनावश्यक जो शरीर का मेकअप, इससे व्यक्ति को दूर रहना चाहिए। इससे भावना बढ़ जाती कि मैं देह हूं। ठीक, मुझे पता है कि बहुत से लोग नहीं कर रहे हैं, लेकिन मैं ये भी देखता हूं कि बहुत से भक्त भक्तिन करती भी हैं, तो इसलिए हमारा आवश्यक है इसको बोलना। नहीं बोलेंगे तो क्या चले, बहुत नहीं, अगर नहीं बोलेंगे तो कम से कम नहीं तो हमारा अपना कर्तव्य नहीं होगा ना भाई। बहुत होगा कि गुस्सा हो जाएंगे तो गुस्सा हो जाओ तो क्या कर सकते हैं, लेकिन बोलना पड़ता है, बताना पड़ता है। It is not attractive to Krishna, तो फायदा क्या? जो कृष्ण ही आकर्षित नहीं हुए तो मतलब क्या? तो हम खाली बोल रहे हैं कि भगवान का नाम उच्चारण के समय तीर्थ यात्रा में होना चाहिए। और आपको हम जो सुने भी हैं, हम तो सुने ही भाई, स्वाभाविक सी बात है कि लिपस्टिक में बहुत गंदी गंदी चीज़ें होती हैं। तो देखिए यहाँ पे अपने को पवित्र रख रहे थे जबकि अवधूत वेश में थे। तो कम से कम हम लोग ठीक वेश में रहते हैं, कम से कम पवित्र तो रखना चाहिए, कुछ गंदी चीज़ नहीं लगानी चाहिए। बा-, बात यहाँ पे आ रही तो हम बोल दे रहे हैं, तेल लगाने के बाद स्नान करना चाहिए, स्नान लगा करने के बाद तेल नहीं लगाना चाहिए। भक्तों कोई नहीं बता रहा घर में, अच्छा एक बता दो, घर में कोई बताए बात आपको, प्लीज रेज हैंड्स। ये क्रीम पोत लेते हैं वो सब वाले भी गंदी होती चीज़ें होती हैं, उसके बाद भगवान की आराधना नहीं होती है। Please raise hands if somebody has told you. तेल लगाने के बाद तेल लगाना चाहिए, तेल लगाने के बाद स्नान करना चाहिए, कि तेल लगाने के बाद शरीर अपवित्र हो जाता है। सीख रहे हैं ना यहाँ पे सदाप्लुतः अपने को पवित्र रखना, ये नहीं कि वो स्नान कर लिया उसके बाद तेल पोत लिया, पूरा बॉडी गंदी हो जाती है, अपवित्र हो जाती है। उम्मीद है कि बातें समझ में आ रही होंगी। हमें बोलना पड़ता है ताकि कुछ भक्त सीख सकें। ठीक है, अब ऐसा करते करते वो कहाँ पहुंचे, इस श्लोक को देख लेते हैं। इत्थं व्रजन् भारतमेव वर्षं कालेन यावत् गतवान् प्रभासम्।
इत्थं व्रजन् भारतमेव वर्षं कालेन यावद् गतवान् प्रभासम्।
तावत् शशास क्षितिमेकचक्राम् एकातपात् एकातपत्रामजितेन पार्थः।
तावच्छशास क्षितिमेकचक्राम् एकातपत्रामजितेन पार्थः।
इत्थं व्रजन् भारतमेव वर्षं कालेन यावद् गतवान् प्रभासम्।
इत्थं व्रजन् भारतमेव वर्षं कालेन यावद् गतवान् प्रभासम्।
तावत् शशास क्षितिमेकचक्राम् एकातपत्रामजितेन पार्थः।
तावच्छशास क्षितिमेकचक्राम् एकातपत्रामजितेन पार्थः।
इस तरह जब वे भारतवर्ष की भूमि में समस्त तीर्थ स्थलों का भ्रमण कर रहे थे तो वे प्रभास क्षेत्र गए। उस समय महाराज युधिष्ठिर सम्राट थे और वे सारे जगत की एक सैन्य शक्ति तथा एक ध्वजा के अंतर्गत तथा एक ध्वजा के अंतर्गत किए हुए थे। एक सैन्य शक्ति मतलब एक आर्मी। कौन सी आर्मी? युधिष्ठिर महाराज की आर्मी। और एक ध्वजा मतलब युधिष्ठिर महाराज की ध्वजा। ये श्लोक का मतलब है। इस तरह से भ्रमण करते गए तो वह प्रभास क्षेत्र पहुंचे। गुजरात के, गुजरात में ही तो है प्रभास। यस। अन्वय इत्थम इस प्रकार, इस प्रकार का मतलब जैसा आपने पिछले श्लोक में सुना का उस प्रकार अवधूत वेश में सदाप्लुता इत्यादि श्लोकों के द्वारा। भारत एव वर्षम, केवल भारतवर्ष में, विदेश नहीं गए। ये काफी इंटरेस्टिंग है। एक बहुत सुंदर प्रवचन है गौरांग प्रभु का, मेरा भारत महान। तो उसमें उन्हें समझाया कि देखिए भारत इसलिए महान है कि ऑलमोस्ट एक घंटे की ट्रैवल में आपको कोई तीर्थ जरूर मिल जाएगा, कोई तपस्थली, कोई तीर्थ जरूर ही मिल जाएगा। ये भारत का अद्भुत पराक्रम है, स्पेशली इस पुण्य भूमि का। तो भारत में ही रहे, इसके बाहर कोई तीर्थ भ्रमण करने के लिए वो नहीं गए। तो इत्थम भारतम एव वर्षम व्रजन, इस प्रकार केवल भारतवर्ष में विचरण करते हुए कालेना, काल के बीतने के साथ यथा समय यावत जब विदुर प्रभासम गतवान, प्रभास तीर्थान तीर्थ स्थान गए, तावत तब पार्थ, पार्थ मतलब पृथा यानी कुंती के पुत्र अर्थात महाराज युधिष्ठिर, अजितेना, अजित मतलब भगवान श्री कृष्ण जो किसी के द्वारा जीते नहीं जाते, तो कहते हैं अजितेना यानी भगवान श्री कृष्ण की कृपा से एक चक्राम, आपने सुना होगा एक चक्र सम्राट, पूरे विश्व के एक चक्र सम्राट मतलब उनका चक्र, उनका जो उनका आधिपत्य था वह पूरे विश्व में व्याप्त था। तो कह रहे एक सैनिक बल से एक आतपत्राम, आतपत्र मतलब होता है ध्वजा, तो कह रहे एक ध्वजा के अंतर्गत क्षितिम शासा पृथ्वी पर शासन किए हुए थे। श्लोक समझ में आ रहा है? श्लोक देखिए एक बार।
इत्थम इस प्रकार व्रजन भ्रमण करते हुए, कहाँ पे? तो कहते हैं भारतमेव वर्षम, भारतवर्ष में ही भ्रमण करते हुए, काले न यावत, काल बीतने पर जब वह गतवान प्रभासम प्रभास क्षेत्र में गए, तावत उस समय शशासा शासन कर रहे थे, छितमे छितिम छितिम एक चक्राम, पूरी पृथ्वी पर एक चक्र यानी एक सैन्य बल से और एकात पत्राम एक ध्वजा से पार्थ अर्थात युधिष्ठिर महाराज शासन कर रहे। तो एक प्रश्न हो जाए कि भाई ऐसा कैसे कर रहे थे? तो कह रहे अजितेना। आप पहले ही सुन चुके हैं कि इन्हीं ने अर्थात विदुर जी ने धृतराष्ट्र कहा था कि भगवान पांडवों को अपना आत्मीय मानते हैं, तो भगवान की कृपा से कोई भी व्यक्ति वह पांडवों को जीत नहीं सकता था, तो इसीलिए भगवान की कृपा से पूरे विश्व पे वह राज्य कर रहे थे। ये बात है। श्रीधरी, उतने समय तक भगवान श्री कृष्ण की सहायता से, उतने समय तक का मतलब जब तक ये परिभ्रमण कर रहे थे तब तक, उतने समय तक भगवान श्री कृष्ण की सहायता से राजा युधिष्ठिर ने संपूर्ण पृथ्वी का एक छत्र राज्य किया। एक चक्राम कहने का अभिप्राय है कि संपूर्ण पृथ्वी पर एकमात्र राजा युधिष्ठिर की ही सेना थी, तथा एकात पत्राम पद का अर्थ है संपूर्ण पृथ्वी राजा युधिष्ठिर के श्वेत छत्र के तले प्रशासित होती थी। श्वेत छत्र मतलब सफेद। ओके। क्रम संदर्भ, विदुर जी संपूर्ण भारतवर्ष पर भ्रमण करते रहे। प्रभास को क्षेत्र, प्रभास का क्षेत्र को क्षेत्र कुमारिका खंड के नाम से भी जाना जाता है। यह वर्णन विष्णु पुराण के अनुसार है। तात्पर्य, पांच हजार से अधिक वर्ष पूर्व जब संत विदुर तीर्थ यात्री के रूप में पृथ्वी का भ्रमण कर रहे थे तो इंडिया भारतवर्ष के नाम से विख्यात था, जैसा कि आज भी है। विश्व इतिहास भूतकाल की तीन हजार वर्षों से अधिक का क्रमबद्ध विवरण नहीं दे सकता, किंतु उसके पूर्व सारा संसार महाराज युधिष्ठिर के ध्वज एवं सैन्य शक्ति के अधीन था और वे संसार के सम्राट यानी चक्रवर्ती राजा थे। आज के समय में संयुक्त राष्ट्र में सैकड़ों हजारों ध्वज फहराते हैं, किंतु विदुर के समय भगवान कृष्ण अर्थात अजित की कृपा से केवल एक ध्वज था। संसार के सारे राष्ट्र पुनः एक ध्वज के नीचे एक सत्ता के लिए अत्यंत उत्सुक हैं, किंतु इसके लिए उन्हें भगवान कृष्ण की कृपा प्राप्त करनी होगी, क्योंकि केवल वे ही एक विश्वव्यापी राष्ट्र बनाने में सहायक बन सकते हैं। इसका मतलब क्या है? बहुत गंभीर बात प्रभुपाद जी ने यहाँ पे कही है। प्रभुपाद जी अमेरिका में यूनाइटेड नेशंस के ऑफिस के बाहर थे और उन्हें कहा कि अगर ये संयुक्त राज्य हैं तो झंडे बढ़ क्यों रहे हैं? जब झंडे बढ़ रहे हैं इसका मतलब है कि विघटन हो रहा है, संयोजन नहीं हो रहा है। अगर संयुक्त होते तो एक ध्वजा होती है ना।
जैसे एटलीस्ट भारत में तो एक ही ध्वजा चलता है ना, क्योंकि जितने भी प्रदेश हैं वह संयुक्त हैं। अब बास में कुछ आपस में झगड़ा होता हो जो भी हो, लेकिन ऐसे ज़्यादा तो नहीं, लेकिन कम से कम मोटा मोटी तो वह संयुक्त हैं। तो अब पूरा विश्व क्यों नहीं हो सकता है ऐसा? क्योंकि हर व्यक्ति अपने को केंद्र मान रहा है। तो बहुत सिंपल सी बात है, ना सिर्फ ये पूरे विश्व पे घटित होगी, घर घर पे भी और अंतर्राज्यीय अंतर्राष्ट्रीय हर तरह से ये व्याप्त होगी बात। क्या बात? अगर व्यक्ति कृष्ण को केंद्र में रख रहा है, कृष्णा कॉन्शियस है, क्या मतलब हुआ कृष्ण कॉन्शियस होने का? मैं कृष्ण का सेवक हूं, मुझे कृष्ण को प्रसन्न करना है। अगर ये भावना वाकई है, केवल लिप सर्विस नहीं, वाकई वह कॉन्शियस है कि इसके द्वारा कृष्ण को मुझे प्रसन्न करना है, तब वह झगड़ा नहीं करेगा। कैसे बोल रहे हो झगड़ा नहीं करेगा भाई? क्योंकि कृष्ण को प्रसन्न करने वाला आचरण कैसा है? पहला, भगवान से प्रेम करना। ईश्वर तदधीनेषु बालिशेषु द्विषसु च प्रेम मैत्री कृपा अपेक्षा यह करोति समध्यमा। मध्यम अधिकारी से हम भगवान को प्रसन्न करने वाले कार्य करते हैं। पहला क्या है? भगवान से प्रेम जागृत करने का प्रयास करना, भक्ति करना। दूसरा, भक्तों से मैत्री करना। तो बस खत्म, झगड़ा खत्म कि नहीं खत्म? अच्छा, जो लोग भक्त नहीं हैं, जो श्रद्धालु हैं लेकिन भक्त नहीं हैं, उन पे कृपा करना, उन्हें भगवान के बारे में बताना, झगड़ा खत्म। और उसके बाद जो लोग द्वेषी हैं उनसे द्वेष नहीं करना, झगड़ा खत्म। तो अगर ऐसे तो संभव सी बात है, अगर सभी लोग मध्यम अधिकार के प्लेटफॉर्म पे आ जाएं तो झगड़ा खत्म। कितना इजी है ना। और अब आप विचार कीजिए, युधिष्ठिर महाराज के समय में पूरा विश्व ऐसा कर दिए थे, इसीलिए तो एक छत्र बन पाया। कुछ आप कैच कर पा रहे बात? हम पहले ही सुन चुके हैं युधिष्ठिर महाराज के राज्य में में कोई व्यक्ति, जहां तक मुझे स्मरण आ रहा है, नहीं, हाँ, अकाल मृत्यु भी किसी की नहीं होती थी, बीमारियां भी नहीं होती थी, रोग भी नहीं होते थे, और मणि आदि जो समुद्र वो स्वयं ही दे दिया करते थे। सारी ऋतुएं अपनी टैक्स दिया करते थे। मतलब अब अगर आम का सीजन है तो आम के सीजन में खूब आम मिलेगा, इस प्रकार से था। तो भगवान के वो संरक्षण में थे, ऐसा वो कह रहे हैं। तो बिना भगवान के संरक्षण के कोई व्यक्ति संयुक्त हो ही नहीं सकता। प्रभुपाद एक और उदाहरण देते हैं, कंपास समझते होंगे आप लोग। तो एक कंपास से आप ऐसे यहाँ पे सेंटर में दबाते हैं, फिर सर्कल बनाते हैं। तो अगर एक सर्कल लें, आपने एक देखा भी होगा, तो बहुत सारे कॉन्सेंट्रिक सर्कल बना सकते हैं और वो आपस में कभी नहीं लड़ेंगे। लेकिन जैसे ही सेंटर अलग कर देंगे तो कहीं ना कहीं वो जरूर भिड़ेंगे। तो जहाँ कहीं भी अगर आप देखेंगे झगड़ा होता है, चाहे वो घर में हो चाहे बाहर हो, उसका एकमात्र कारण है कि व्यक्ति अपने को केंद्र में रखना चाहता है। देखिए, इसका अर्थ यह नहीं है कि भक्तों की इंडिविजुअलिटी नहीं है। मान लीजिए किसी को भागवत में रुचि है तो ठीक है, भगवान को भागवत से प्रसन्न कर रहा है।
किसी को विग्रह की सेवा में रुचि है तो वो विग्रह की सेवा कर रहा है, लेकिन दोनों ही भगवान की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं, तो झगड़ा का कोई प्रश्न नहीं है। लेकिन अगर हम भगवान को प्रसन्न करने के अलावा अपनी इंद्रियों को प्रसन्न करने का प्रयास करेंगे तो हर जगह झगड़ा होगा। तो बहुत अच्छी बात प्रभुपाद ने कहा कि अजितेना, भगवान अजित, भगवान कृष्ण की कृपा से, केवल ऐ-, ऐसा नहीं था केवल कि बस बल के द्वारा वह रोके हुए थे, नहीं, क्योंकि वो भगवान के भक्त थे, इस कारण से भगवान की कृपा से सभी लोग उनके प्रति अनुकूल थे। ये बातें हैं। कोई प्रश्न किसी बात का है तो मैं देख लेता हूँ। स्टॉप here now. एक ध्वज मीन्स वन कंट्रोल। यस, एक बात पूछ रहे हैं कि आचमन कितनी बार करना होता है? तीन बार करते हैं। तीन बार मतलब ओम केशवाय नमः, ओम नारायणाय नमः, ओम माधवाय नमः, ऐसे करके आचमन हो जाता है। Okay, so will stop here and continue our discussion tomorrow. Shrimad bhagavatam की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।